हेलो बच्चों, आज जो हम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, afbau's principle। अब ये जो afbau's principle है ना, ये किसी साइंटिस्ट के नेम पे बेस्ड नहीं है। Aufbau जर्मन वर्ड है जिसका मतलब होता है कंस्ट्रक्शन, किसी चीज का कंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो नीट में कई बार सीधा सीधा सवाल यही आता है कि इनमें से कौन सा प्रिंसिपल साइंटिस्ट के नेम पे नहीं है, तो आंसर दे दोगे afbau। Afbau's principle किस चीज से डील कर रहा है? किसी एटम की जो सबशेल्स होती हैं एस पी डी एफ, तो इलेक्ट्रॉन पहले किस सबशेल में जाएगा या किस ऑर्बिटल में जाएगा ये बताएँगे afbau's principle, यानी फिलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन के ऊपर है कि इलेक्ट्रॉन कैसे फिल करनी है सबशेल्स के अंदर, एस पी डी एफ में, one S, two S, three S, इसके ऊपर है। प्रिंसिपल क्या बोलता है? प्रिंसिपल किस चीज पे बेस्ड है? एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल्स या सबशेल के ऊपर। मतलब ये प्रिंसिपल कहेगा जो भी फिलिंग है, जो भी इलेक्ट्रॉन की आप फिलिंग कर रहे हो उसमें किस चीज का ध्यान रखो, एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल्स या सबशेल का, ठीक है। ऑर्बिटल वो जगह होती है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन होता है। जैसे एस आप देखते हो तो एस में एक ऑर्बिटल, पी आप देखते हो तो पी में तीन ऑर्बिटल एंड सो ऑन, ठीक है। अब रूल कहता क्या है प्रिंसिपल? ये कहता है electrons first occupy lower energy orbital. Electron first occupy lower energy orbital. देखो इस दुनिया में जो भी चीज है ना वो लोएस्ट एनर्जी में रहना चाहती है, ये physics का बहुत फंडामेंटल प्रिंसिपल है। तो इलेक्ट्रॉन भी लोएस्ट एनर्जी में रहना चाहता है, मतलब पहले वो ऑर्बिटल्स या सबशेल भरो जिसकी एनर्जी कम है, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा। मतलब इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग जो होनी है, इलेक्ट्रॉन्स की जो फिलिंग होनी है वो increasing order of energy, increasing order of energy of orbitals में होनी है। ऑर्बिटल्स बोलो या बोल दो सबशेल में होनी है, सबशेल के अंदर ऑर्बिटल्स, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में होनी है। अब कैसे पता चलेगा कि किस ऑर्बिटल या सबशेल की एनर्जी ज्यादा है किसकी कम है? जैसे हमारे पास एक सीधा सवाल आ गया कि टू एस की एनर्जी ज्यादा है कि थ्री पी की एनर्जी ज्यादा है। तो इस चीज को सॉल्व करने के लिए कैसे पता चलेगा किसकी एनर्जी कम ज्यादा, इस चीज को सॉल्व करने के लिए एक रूल हमारे पास है, एन प्लस एल रूल। कौन सा rule? N plus L rule. N हो गया प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, एल हो गया एजीमथल क्वांटम नंबर जो एस पी की वैल्यू से आता है। एन देखो ये जो सामने लिखा हुआ है, एल इसकी वैल्यू है, एल किसकी वैल्यू है? एस और पी की वैल्यू है, ठीक है। कैसे निकालते हैं ये वैल्यू, मैं साइड में एक बार बता देता हूं। एस पी डी एफ, यहां एल की वैल्यूज लिख रहा हूं, एस की जीरो, पी की वन, डी की टू, एफ की थ्री, सिंपल, तो याद रखेंगे। और एन ये है, एल ये है। अब एन प्लस एल रूल ये बोलता है कि जो एनर्जी ऑफ सबशेल होती है, जो एनर्जी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एन प्लस एल पे, यानी एन प्लस एल की वैल्यू जितनी ज्यादा एनर्जी उतनी ज्यादा।
N plus L की वैल्यू जितनी ज्यादा एनर्जी उतनी ज्यादा। आओ इसमें कंपेयर करें, यहाँ एन की वैल्यू हो गई टू प्लस एल की वैल्यू एस के लिए जीरो, ठीक है, तो इसकी वैल्यू आई टू। यहाँ पे एन की वैल्यू हो गई थ्री प्लस एल की वैल्यू पी के लिए वन, थ्री प्लस वन कितना हुआ फोर। तो इन दोनों में से किसकी एन प्लस एल ज्यादा है, थ्री पी की, तो इसकी एनर्जी ज्यादा होगी, और टू एस की कम है तो टू एस की एनर्जी कम होगी। इलेक्ट्रॉन पहले किसमें जाएगा, जिसकी एनर्जी कम है, तो पहले टू एस में जाएगा फिर थ्री पी में जाएगा। तो आइए चलिए, हमारे पास कुछ अब ऑर्बिटल्स दे रखी हैं, one S, two S, two P, three S, three P, three D, four S, four P, four D, five S. हमसे पूछा इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी में लगाइए, किसमें लगाइए, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी में लगाइए। तो बच्चों उसके लिए हमें एन प्लस एल निकालना होगा। सबका आइए एन प्लस एल डिटरमाइन करते हैं, सभी का एन प्लस एल सबका डिटरमाइन करते हैं। स्टार्ट करते हैं सबका एन प्लस एल निकालना, ठीक है। आइए, तो वन के लिए एन की वैल्यू वन और एस के लिए एल की value zero, S P D F, L की वैल्यू जीरो वन टू थ्री, तो यहाँ वैल्यू आ गई कितनी वन। यहाँ टू प्लस एस के लिए जीरो, वैल्यू आई टू, टू पी के लिए वन, वैल्यू आई थ्री, थ्री एस के लिए जीरो, थ्री पी के लिए वन, थ्री डी के लिए टू, फोर एस के लिए जीरो, फोर पी के लिए वन, फोर डी के लिए टू, फाइव एस के लिए जीरो, दी आ गई वैल्यूज। अब इन नंबर्स को देख के हम बता सकते हैं किसकी एनर्जी कम है किसकी एनर्जी ज्यादा। सबसे कम उसकी होगी जिसका एन प्लस एल सबसे छोटा, यानी वन एस की, है ना, तो सबसे कम एनर्जी होती है वन एस की। इसके बाद एन की वैल्यू, एन प्लस एल की वैल्यू टू, ये किसकी है, टू एस की। इसके बाद एन प्लस एल की वैल्यू थ्री देखनी है, तो थ्री यहां पे भी है यहां पे भी है। तो जब ऐसा हो जाए बच्चों एन प्लस एल की वैल्यू क्या आ जाए, सेम आ जाए, तब आपको देखना है किसका एन बड़ा है। डिसीजन किसके हिसाब पे करोगे, एन के हिसाब से। अगर एन प्लस एल सेम आ जाए तो डिसीजन किसके अकॉर्डिंग लेंगे, एन के अकॉर्डिंग। जिसका एन बड़ा उसकी एनर्जी ज्यादा, मतलब इन दोनों में, इन दोनों में किसका एन बड़ा, इसका, तो इसकी एनर्जी ज्यादा, तो पहले आएगा टू पी फिर आएगा थ्री एस। अब फोर वाली देखो, फोर वैल्यू ये भी है, फोर वैल्यू ये भी है। अब इन दोनों में से किसकी एनर्जी ज्यादा, जिसका एन ज्यादा उसकी एनर्जी ज्यादा, मतलब पहले आएगा थ्री पी फिर आएगा फोर एस। इसके बाद फाइव की वैल्यू ये, ये, ये तीनों फाइव हैं, है ना, तीनों फाइव हैं, ये भी फाइव, ये भी फाइव आ रहा, ये भी एन प्लस एल फाइव। तो जिसकी एन की वैल्यू ज्यादा उसकी एनर्जी सबसे ज्यादा, और जिसकी एन प्लस एल की, सॉरी, एन की वैल्यू सबसे कम उसकी एनर्जी सबसे कम, मतलब थ्री डी, फिर कौन आएगा फोर पी, फिर कौन आएगा फाइव एस।
इसके बाद फोर डी की N plus L value six, तो फोर डी। बाकी इसमें और भी ऑर्बिटल्स जुड़ेंगे, फोर एफ आएगा, सिक्स एस आएगा, फाइव डी आएगा, फाइव एफ आएगा, फाइव पी, तो वो सब नहीं शो किया। मैं आपको बेसिक प्रिंसिपल बताना चाहता था क्या डील करना है कि कैसे ये इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी में लगे हैं। जैसे किताब में देखा होगा ऐसा लिखा होगा, है ना। तो ये कैसे आया है एन प्लस एल रूल से, जिसका एन प्लस एल ज्यादा उसकी एनर्जी ज्यादा, वो बाद में भरा जाएगा। अगर एन प्लस एल सेम तो डिसीजन लो एन के हिसाब से, जिसका एन ज्यादा उसकी एनर्जी ज्यादा। तो देखिए मैंने सारी ऑर्बिटल्स को यहाँ पे अरेंज किया, सबसे छोटा N plus L one S का, फिर टू एस का, फिर इन दोनों में कंफ्यूजन हुआ तो इसका ज्यादा इसका कम। ठीक, क्लियर हो गया, ओके। अब इस चीज को याद करने का हमारे पास एक मेथड भी है, इस चीज को लर्न करने का हमारे पास एक मेथड भी है। जैसे हम आपसे बोले इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी में सबशेल्स बताइए, तो आप बहुत टाइम लगाओगे, ऐसे ही लिखोगे। एक तरीका क्या है बच्चों, जो लिखा रहता है बुक्स में भी, यहाँ वन एस लिखो, इसके नीचे टू एस टू पी लिखो, इसके नीचे three S three P three D लिखो, क्योंकि थ्री में तीन होते हैं, दो में दो होते हैं, एक में एक होती है सबशेल। इसके नीचे four S four P four D four F लिखो, चार में चार सबशेल, फिर फाइव एस फाइव पी, अब मैं लिख नहीं रहा हूं, लिखने को और आगे लिख सकता हूं सिक्स एस, क्योंकि यहां तक हमको अभी जाना नहीं। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन वन एस में जाएगा, उसके बाद इलेक्ट्रॉन टू एस में जाएगा, उसके बाद वापस आओ इलेक्ट्रॉन टू पी में, उसके बाद थ्री एस में, फिर वापस आ जाओ यहां, फिर फोर पी में, सॉरी थ्री पी में, फिर फोर एस में, फिर वापस आ जाओ यहां थ्री डी में, फिर फोर पी में, फिर फाइव एस में, फिर वापस आ जाओ यहां, फिर फोर डी में, फिर फाइव पी में, फिर सिक्स एस में। ये वही ऑर्डर है जो अभी हमने आपको बताया था। जरा देखो, पहले कहां वन एस, फिर वापस आ जाओ, फिर टू एस, फिर वापस यहां आ जाओ टू पी थ्री एस, फिर वापस आ जाओ थ्री पी फोर एस। तो जरा ये ऑर्डर देखो, one S, two S, two P, three S, three P, four S, three D. देखो यही ऑर्डर बन रहा है, वन एस, फिर टू एस, फिर टू पी, फिर थ्री एस, फिर थ्री पी, फिर फोर एस, फिर थ्री डी, फिर four P and so on. और एन प्लस एल से भी सेम यही ऑर्डर बना था, एन प्लस एल से भी सेम यही ऑर्डर बना था। तो ये एन प्लस एल रूल याद रखो या इस तरह से करना याद रखो, किसी भी तरह से याद रखो कि वन एस लिख लेंगे, उसके नीचे टू एस टू पी, उसके नीचे three S three P three D, उसके नीचे four S four P four D four F five S five P और सिक्स एस। ये था Afbau principal. अब इसके बेसिस पे इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करनी है। अब यहां पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और आता है, और वो ये है, वो ये है एक्सेप्शन, Afbau principal का एक्सेप्शन। तो बच्चों हाइड्रोजन एटम में या H E plus ion में या लिथियम प्लस प्लस प्लस, या आप पहचान रहे होंगे बोहर मॉडल वाले हैं, सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम है सब, ये सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम, तीनों में ही देखो एक एक इलेक्ट्रॉन है। सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम में we can not apply Aufbau principle. Single electron system में एनर्जी को सिर्फ एन के बेस पे देख सकते हैं। किसके बेस पे? सिर्फ एन के बेस पे। अगर एन सेम तो एनर्जी सेम, एल का कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे वन एस लिखा हो, टू एस लिखा हो, टू पी लिखा हो, तो इन दोनों की एनर्जी सेम।
और इनकी एनर्जी वन से ज्यादा। तो ये Afbau's principle था। इसके बाद हम पढ़ेंगे Hund's rule of maximum multiplicity, कि इलेक्ट्रॉन को अंदर ऑर्बिटल के अंदर किस तरह से डालना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट वीडियो।